हेलो दोस्तो आप सभी का मेरी यूटूब चैनल घरेलून उसके पर आपका स्वागत है आज मैं आपको इस वीडियो में आलू के फायदों के बारे में बताने जा रहाएं दोस्तो अकसल लोग सोचते हैं कि कहीं आलू खाने से चर भी न बढ़ जाए लेकिन आलू में ऐसे कई गुण है जिने आप जानेंगे जो इससे जरूर खाना चाहेंगे आलू में विटामिन C, विटामिन B, कॉम पलेक, साइरन, केलिसियम, मैगनीज और फास पुरसकापी मातरा में पाए जाते हैं आलू चेहरे के दाग भी दूर करता है आज हम आपको आलू के कुछ ऐसे ही फायदों के बारे में बताने जा रहे हैं नमबर एक, स्कीन कलर के लिए चेहरे की रोनक को बनाए रखने के लिए आलू को कद्दू कस करके चेहरे पर लगाएं और 30 मिनट तक लगा रहने दे आलू को रोज चेहरे पर लगाने से चेहरे का रंग साप होने लगता है और किसी भी परकार की सूजन हो तो वह कम होने लगती है आप आलू को मिक्चर में नीमबू भी मिला सकते हैं नीमबू में विटामिन C होता है जो स्कीन के कलर को साप करता है नमबर दो, रिंकल होने पर, चेहरे के सुखड़ान और लाइंस होने पर आलू का रज लगा सकते हैं आलू में एंटी एंजिंग और चेहरे पर पढ़ने वाली सुखड़ान यानी की जुर्यों को खतम करने का गुण होता है आलू का तुकडा काट का लगाने से चेहरे पर गुलो भी आता है साथ ही स्कीन साप और सोप्ट भी बनी रहती है नमबर तीन डार्क स्पोर्ट होने पर चेहरे याँखों के नीचे डार्क स्पोर्ट होने पर आलू सबसे ज़्यादा फाइदेमन्द है अगर आपके चेहरे पर बुलोग स्पोर्ट है तो आलू की सलाइस को चेहरे पर रगड़ें और धीरे धीरे हातों से पांच मिनट तक मसाज करें मसाज करने के बाद थंडे पानी से धो लें नमबर चार फेसल के दाग होने पर कई बार ऐसा होता है कि कोई फेसल हमारे चेहरे को सूट नहीं करता है ऐसे में चेहरे पर दाग पढ़ने लगते हैं ऐसे में आलू अच्छा घरेल उपाए है इसके लिए आलू को काट कर चेहरे पर लगाएं नमबर पांच, सन बर्ण होने पर गर्मियों में सन बर्ण होने पर आलू से बहतर कोई उपाय नहीं है इसके लिए आप आलू की सलाइस काट कर फ्रीज में रख दें उसके बाद थंडे आलू को सन बर्ण एरिये पर लगाएं इससे स्कीन साप स्मूद और सुप्ट होगी नमबर 6 डार्क सरकल को रिमूब करने के लिए आखों के डार्क सरकल को दूर करने के लिए आलू एक नैचुरल उपाय है आखों के नीचे काले घेरे होने पर आलू का रस निकाल कर आखों पर लगाएं आलू करस रेगुलर लगाएं आलू करस लगाने के लिए कोटन या कोटन माल का इस्तमाल करें नमबर साथ ड्राई स्कीन के लिए जिन लोगों की स्कीन ड्राई होती है उनके लिए आलू परफेक्ट है इसके लिए दही में आलू को मिक्स करके माक्स बनाएं इसे चेहरे पर 20 मिनट तक लगा रहने दे यह एंटी एंजिंग रेमीडि के रूप में काम करेगा नमबर आट डेड़ स्कीन सेल के लिए आलू चेहरे की जमाक और एंटी एंजिंग के साथ साथ स्कीन के डेड़ सेल को भी खतम करता है चेहरे पर 10 मिनट तक आलू लगाए रखने से स्कीन के डेड़ सेल खतम होने लगते हैं नमबर नो नेचुरल कलेंसेर आलू एक नेचुरल कलेंसेर है आलू के साथ खीरे को मिक्स करके चेहरे पर लगाएं इसके बाद एक चमच बेंकिंग सोडा को थोड़े से पानी के साथ मिक्स करके लगाएं इससे चेहरा साफ होगा और साइन करेगा नमबर दस एंजिंग जलन और कीड़े के काटने पर सरीर मेरे से जलन और एंजिंग खुजली होने पर आलू को काट कर लगाएं आलू लगाने से जलदारा मिलता है दोस्तों यह थाज का हमारा वीडियो अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक करें और जादा से जादा सेयर करें और हमारे चैनल को सबस्क्राइब करना न भूलें